हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको 1000 स्क्वेर फिट हाउस में लगने वाली ब्रिक्स की क्वांटिटी कैलकुलेट करने की तो बहुती सिंपल सी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप बड़ी ही आसानी से किसी भी बुल्ट अप एरिया के लिए ब्रिक कैलकुलेट कर लेंगे वो भी म स्क्वेर फिट का बिल्ट अप एरिया है इसमें हमारी इंटरनल फिवाल की थिकनेस तो भाल के करनेके लिए सबसे पहले तो आप 9 इंची और चार इंची दोनों ही वाल का टोटल एरिया कैलकुलेट करेंगे तो यह पहला स्टेप रहेगा तो चलिए कैलकुलेट करते हैं तो 9 इंच की टोटल वाल लेंथ हैं 50 प्लस 20 फीट प्लस 50 फीट प्लस 20 फीट तो यह चारो तरफ की एक्सटरनल वाल है बाहर वाली और यह लेंथ हो गई हमारी 140 फीट वाल की हाइट हमने लिए है 10 फीट तो 9 इंच वाल का टोटल एरिया हो जाएगा 140 फीट टोटल लेंथ ओफ फॉल इंटू 10 फीट हाइट ओफ तो टोटल एरिया हो गया हमारा 9 इंच वाल का 1400 स्क्वेर फीट अब ट्रिक यह है कि बस आप सिंपली इस एरिया को 10 से मल्टिपलाई कर देंगे 9 इंच वाल के लिए यह ध्यान रखना कि यह 10 से मल्टिपलाई सिर्फ 9 इंच वाल के लिए करना है तो यह आगई 14,000 ब्रिक् इंच वाल की ब्रिक क्वांटिटी अब 4 इंच वाल की टोटल लेंथ कल्कुलेट करेंगे और यह हो गई हमारी दो वाल है इंटरनल 50 वीट और दूसरी 20 वीट तो टोटल लेंथ हो गई 70 वीट और टोटल एरिया आ जाएगा 4 इंच वाल का 70 उना 10 is equal to 700 स्कूर फीट अब 4 इंच वाल के लिए आपको टोटल एरिया को 5 से मल्टिप्लाई कर देना है मिस नो इंच वाल में 10 से और चार इंच वाल में 5 से तो टोटल ब्रिक की क्वांटिटी आ जाएगी तो चार इंच वाल में टोटल ब्रिक हो जाएंगी हमारी 700 गुना 5 is equal to 3500 ब्रिक्स अब ऐसे ही पेरपेट वाल की ब्रिक क्वांटिटी केलकुलेट करेंगे तो पेरपेट वाल की लेंथ तो सेम होगी एक्स्टरनल वाल के जितनी मिस पेरपेट वाल की लेंथ होगी 140 फीट और जनरली इसकी हाइट हम 3 फीट तक लेते हैं तो टोटल एरिया हो जाएगा पेरपेट वाल क 140 feet into 3 feet is equal to 420 square feet तो क्योंकि parapet wall भी 4 inch की होगी तो इसे भी 5 से multiply करेंगे और ये हो जाएंगी 420 गुना 5 is equal to 2100 bricks तो total bricks required होगी 1000 square feet के house area में सब को total कर देंगे 9 inch wall plus 4 inch wall plus parapet wall तो ये हो गई 14000 plus 3500 plus 2100 is equal to 19600 number of bricks अब दोस्तों मैं आपको बता दू कि 10 और 5 से multiply करने का reason क्या है कि 9 inch wall में 1 square feet में हमारी 10 bricks आती है और 4 inch wall में 5 per square feet तो बस इसलिए हमने इन्हें 10 और 5 से multiply किया है एक बात और इससे आपकी exact तो नहीं पर 95% quantity correct calculate होगी जिससे आप एक approximate estimate असानी से लगा सकते हैं तो if you learn something please like the video and share it with someone who might benefit from it subscribe to my engineering support channel and push the notification well so that you won't miss the new videos see you in the next video finally thanks for watching